कन्या राशिफल 2024 2024 आपके लिए कुछ खुशखबरी लेकर आने वाला है, जो बेहद खास होगी। यदि आप विवाहित हैं तो यह एक बेहतरीन वर्ष है, अन्य लोग आपको एक पावर कपल के रूप में देखेंगे। इस वर्ष आप में जोश में वृद्धि का अनुभव होगा जो आपके करियर में कुछ बदलाव लाने में मदद कर सकता है, जो आपके लिए अच्छा रहेगा। 2024 की दूसरी छमाही में कुछ चुनौतियां होंगी, लेकिन वे आपके व्यक्तिगत और व्यावसायिक जीवन के लिए बहुत अच्छी सीख लेकर आएंगी, जो आपको सही दिशा में ले जाएंगी। शनि इस वर्ष आपको विवादों से दूर रखेगा और कानूनी मामलों में भी आपका बचाव करेगा। करियर राशिफल 2024 में आपके सामने नए अवसर आएंगे, जिससे आपका व्यवसाय फलेगा फूलेगा। आप नए संपर्क बनाएंगे, जिससे काम पर अच्छी प्रतिष्ठा मिलेगी और आपको एक बड़ा प्रोजेक्ट भी मिल सकता है। यदि आप नौकरी पेशा हैं तो बृहस्पति के सहयोग से आप पदोन्नति या वेतन वृद्धि की उम्मीद कर सकते हैं। शनि पूरे वर्ष छठे भाव में मौजूद रहेगा और वर्ष की शुरुआत में दशम भाव पर सूर्य और मंगल का प्रभाव आपके करियर में अनुकूल परिस्थितियां बनाएगा। आप 2024 में कई महत्वपूर्ण परियोजनाओं का प्रबंधन करेंगे। इस वर्ष आप खुद को अपने काम के प्रति अधिक जिम्मेदार और प्रतिबद्ध पाएंगे, जो आपके करियर में एक बड़ी भूमिका निभाएगा। यदि आप नौकरी बदलना चाहते हैं या मनचाही नौकरी की तलाश में हैं तो आपको भाग्य का साथ मिलेगा। लेकिन जून के बाद वक्री शनि कुछ चुनौतियां ला सकता है। वित्त राशिफल साल 2024 में आर्थिक स्थिति उतार चढ़ाव भरी रहेगी। आपको आर्थिक समस्याओं से बाहर निकलना होगा। राहु और केतु की क्रमशः लग्न भाव और सप्तम भाव में उपस्थिति और बृहस्पति की एक मई तक आठवें घर में उपस्थिति ये दर्शाती है कि इस दौरान आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं रहेगी। हालांकि बीच में कभी कभी शुक्र और बुध की चाल आपको वित्तीय जोखिम कम करने में मदद करेगी। कृपया निवेश करते समय बहुत सतर्क रहें। एक मई, जब बृहस्पति आपकी कुंडली के नवें भाव में गोचर करेगा और छठे भाव में शनि की उपस्थिति सफलता के नए मार्ग प्रशस्त करेगी। 2024 में बुध की स्थिति कई संभावनाएं पैदा करेगी जो आपको वित्तीय सुरक्षा की राह पर ले जा सकती है। प्रेम राशिफल 2024 अतीत की कई शिकायतों और गलतफहमियों को दूर कर देगा जो आपके रिश्ते को परेशान कर रही थीं। ये कदम 2024 में शुक्र और केतु के सहयोग से होगा। ये वह वर्ष भी है जब आप अपने साथी से अधिक जुड़ाव महसूस करेंगे। राहु और केतु के प्रभाव से इस वर्ष आप प्यार के मामले में अधिक अभिव्यक्त होंगे। अपने रिश्ते में विश्वास पैदा करें क्योंकि शनि आपको ऐसे कार्य करने के लिए प्रेरित कर सकता है जो आपके प्रेम जीवन को परेशान कर सकता है। बहरहाल, अन्य ग्रहों का समर्थन नकारात्मक प्रभावों को रोकने और आपके स्वभाव को नियंत्रित करने में मदद करेगा। शुक्र आपकी गलतियों को सुधारने में मदद करेगा और आपके रिश्ते में किसी भी मुद्दे को हल करने के लिए आपकी प्रवृत्ति पर काम करेगा। स्वास्थ्य राशिफल इस वर्ष आपकी चिड़चिड़ापन और गुस्से के कारण कुछ चिंताएं हो सकती हैं। साथ ही अगर त्वचा या नसों से जुड़ी कोई समस्या है तो लापरवाही न करें। राहु और केतु आपके जीवन साथी के स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकते हैं, जिससे आपको कुछ तनाव हो सकता है। सप्तम भाव में राहु और आपकी राशि में केतु की उपस्थिति आपको मानसिक स्वास्थ्य समस्याओं का सामना कर सकती है। आपकी जन्म कुंडली के छठे भाव में मौजूद शनि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाएगा, लेकिन बीच बीच में स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां भी बढ़ा सकता है।
इसलिए आपको एक अनुशासित जीवन शैली बनाए रखनी होगी। लग्न भाव में केतु के विद्यमान होने से जातकों को यूरिन की समस्या, दिल की समस्या, बीपी की समस्या, शुगर की समस्या हो सकती है। स्वास्थ्य का विशेष ध्यान दें। मंगल ग्रह आपके लग्न भाव से चतुर्थ होना एवं अपने भाव से द्वितीय व नवम होने से जातकों को लीवर संबंधी समस्या ला सकते हैं। साथ ही पैरों में दर्द, आंखों में जलन या आंखों से जुड़ी बीमारियां आपको परेशान कर सकती हैं। पेट के रोगों के प्रति आपको सचेत रहना होगा। हालांकि साल के दूसरे भाग में स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं कम होंगी, लेकिन आपको पूरे साल अपने स्वास्थ्य के प्रति अतिरिक्त सावधान रहना होगा। आप लोग वीडियो देख लेते हैं पर वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, कृपया करके वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।